एक पच्पन पे अंदर गए हैं और उसके अंदर वो पिछे पहले कार में बढ़ा है डिक्की खोल के अंदर गया फिर पता है उसने कैसे क्ला अटोमेटिक कार है फिर वो बहार आया फिर अंदर गया और आमने बहार कुछी देखी जब कि वो गाड़ी आम आज भी नहीं चु पूरी हो जाती है सीची टीवी कैमरे में पूरी वार्था तो यह सरदार जी क्या कहेंगे यहां कभी ऐसी वार्दात नहीं हुई थी यह पहला पहली वार्दाती लगा लो और यह दो तीन साल हो गया है यहां कुछ लोग आउटसाइडर आ जाते हैं इदर उदर काफी मतलो जो हैं जैसे यह दुकाने हैं सौधा लिया लिया तो चले जाओ चलो पांच-दस मिंट में पंतरा मिंट में अब कई लोग यहां तीन चार-चार घंटे हां सीची टीवी कैमरे में आई तो है लेकिन अब फेस कितना आया कि के नहीं आया उससे पता चलेगा लेकिन यह मतलो पुरा एक पच्पन पे वो यहां से यह से दूम के गए हैं एक पच्पन पे अंदर गए है और उसके अंदर वो पिछे पहले कार में बढ़ा है डिकी खोल के लोग तोड़ते हैं से अंदर गया फिर पताने उसने कैसे क्ले अटोमेटिक आ रहा है फिर वो बहार आया फिर अंदर गया और हमने बैक उत्ति देखी जब कि वो गाड़ी आम आज में नहीं चला सकता अच्छा वो तो क्या लिए प्रोफेशनल रहा है बेती था गोई यहां पर कार खड़ी करके सीन वंदे से वो अलग कार रेकी भी करते रहे देखते भी रेको यह देखते रहे हैं व पूरी पूरी रेकिया 500 परशेंट उनको पता था यह अट्रमेटिक गाड़ी है इसको कैसे चला मैं अब आपको गाड़ी दो आप चला नहीं सकते हैं को कोई भी नहीं चला था इसका यह है कि वह पूरे दे दिया कल यह फार होगी थी अब कारवाई क्या होती है कुछ कैमरे में पूरी गार्दा जूरूर का दे होगी लेकिन फिलाला पुलिस को सिकाय दे दी गई और कार आपको बताने की वहां पर खड़ी हुई थी और किस तरीके से घर के बाहर कार खड़ा करना अब किस तरीके से सुरक्षित नहीं रहा इसका अंदाजा आप इन तस्वीर भी यहां पर लगे हुए हैं